हेलो स्टुनेंट्स कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे में का सब आप सब का स्वागत है मैं विकास बचवक्लासिक्स का मैं और चेटर है आपका संख्याओं के साथ खेलना ये रिवीजन है वच्छो आपका तो इसमें देखिए हम बेसिक चीज अच्छे से कर रहे हैं concept फिर से revise कर रहे हैं और उसके आधार पर questions भी कर रहे हैं तो अब जो हम कर रहे हैं Prime Numbers एंड composite number Prime Numbers and composite Numbers के topic हमारे चल रहे हैं बचो तो इसमें हम क्या कर रहे हैं Prime Numbers क्या होता है यह आपको अच्छे से पता होना चाहिए फिर से मैं बता देता हूँ Prime Numbers यानि अभाजय संख्याए और composite Numbers यानि भाजय संख्याए तो अब अभाजय संख्याए किनको बोलते हैं वह ऐसी संख्याए जिनके एक्जेक्टली दो फैक्टर्स हों मतलब ना तो दो से कम फैक्टर होने चीए ना दो से ज्यादा फैक्टर मतलब पता है ना बच्चो गुननखंड तो जिनके एक्जेक्टली दो गुननखंड ठीक है दो से ज्यादा भी नहीं दो से कम भी नहीं उनको बोलेंगे अभाजय संख्याए क्याइब ना पल हम कर चुके हैं फिर से देखेंगे कि एक से सो तक कौन सी कौन सी अभाजय संख्याइब होती है और कॉंपोजिट नंबर कौन से होते हैं इनके तू ओं देन more than two factors मतलब दो factor वाला तो भाज्य संख्याएं होगी या प्राइम नंबर होगे जिनके factor जिनके गुणनखंड दो से जादा हो या तीन या उससे जादा तो उनको हम बोलेंगे composite number यानि भाज्य संख्याएं क्लियर है बचों तो अब कुछ question करेंगे उससे पहले एक बार revise कर लेते हैं तो हमने प्राइम नंबर्स की list बनाई थी एक से लेके 100 तक तो एक तो ना ही prime होता ना ही composite होता यह आपको पता है फिर ये 25 ऐसे नंबर्स आते हैं से लेके 100 तक जो की प्राइम होते हैं ये बच्चों आपको पता होना चाहिए आप चेक करके भी देख सकते हैं तो कि बहुत मुझ्टिल नहीं है हम अब आगे खुड़ा सा जो इसके आगे एक्सेसाइज के आगे जो कॉंसेप्ट है वो है डिविजिबिलिटी टेस्ट क्या ह होता है बच्चों हम विदाउट एक्चुली डिवाइडिंग ठीक है एक्चुल में भाग किये बिना ही हम देख के बता देते हैं कि यह नंबर किसी संख्या से पूरा-पूरा भाग हो गया नहीं होगा जब डिविजिबिलिटी टेस्ट करेंगे तब और इजिली आप इनक के प्राहिम नंबर से एक बार इनको रिवाइज कर लीजिए देख लीजिए ताकि आप क्वेश्चन से अच्छे से कर पाऊगे तो ठीक है बचो आगे इसको करते हैं कंटीनू बेखिए फश्चन सब हम करेंगे आपके सामने यह तो इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी ठीक है प्ता लगेगा प्राइम नंबर कॉम्पोजित नंबर कैसे हम पता लगाते हैं जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री देखे बचो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला गया है तो यहां पर क्या बोला गया है कि दो संख्याएं हैं भई 13 और 31 तो अभाज्य संख्याएं क्या हैं अभाज्य संख्याएं अधार है अभाज्य संख्याएं है एक तो यह देखिए कुछ आपको अलग सी एक पैयर नहीं लग रहा कैसे मैं बताता हूँ कि इसमें दो अंक का इस्तेमाल किया है एक और तीन हाना दोनों अभाजे संख्याओं में एक और तीन इनी अंक का इस्तेमाल जैसे जा तो अभाजे संख्या थर्टीन है और सेवंटीन है इसमें अलग-अलग अंकों का यूज किया है एक का यूज किया है, तीन का, एक का, साथ का, हैना एक का, तीन का और साथ का यूज किया है लेकिन यहाँ पे यह दोनों ही अभाजे संख्या है इन दोनों अंकों से तो यह एक यूग्म हो गए अब सवाल क्या है? सवाल यह है कि भई find such pair of prime numbers of 200 मतलब ऐसे युग्म निकालने हैं आपको अभाजे संख्याओं कि अहां तक सो तक तो अभी हमने सो तक अभाजे संख्याओं देखी थी तो फटा-फट इनके युग्म निकाल ये क्या क्या होंगे उसके बाद fourth question है फिर write down separately the prime number and composite number less than 20 ये भी बहुत easy है बचो क्या बोला गया है कि write down separately the prime numbers and composite numbers less than 20 पीस से कम आपको अभाजे संख्याओं और अलग-अलग लिखनी हैं simple है पीस से कम जो भी अभाजे संख्याओं पहले वो लिखतेंगे फिर जो भाजे संख्याओं हैं वो लिखतेंगे तो उसके बाद five क्या है what is the greatest prime number between one and ten? तो एक और दस के बीच में सबसे बड़ी अभाजय संख्या कौन सी है यह आप से पूछा है प्रेटेस्ट मतलब सबसे बड़ी सबसे बड़ी अभाजय संख्या तो एक से दस के बीच में सबसे बड़ी अभाजय संख्या कौन सी होगी ये भी आप identify कर सकते हैं कि आपने अभाजय संख्याओं का अब तो टेबल बना गया है तो जलिए बच्चों जल्दी से answers बताएं मुझे इन तीनों questions तो ठीक है बच्चों जिसको answers पता है अब सब अपने answers बताएंगे बच्चों ठीक है अब जलिए जी ऐसी पतलोच से बात करते हैं आपको अन्म्यूट किया जाएंगे बॉड मॉर्निंग बटा बॉड मॉर्निंग सार गुड मॉर्निंग बच्चे अब सेवन जलिए कौन से पार्ट का आंसर बता रहे पहले तो बताएंगे कौन से वेश्चन आंसर है अगर आपने अभी नहीं किया है तो जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए फिर आंसर बताएंगे आप कि अगरे इसके अलावा कोई और यूगम होगा भी या नहीं होगा यह भी सवाल है नहीं होगा चलिए मैं बोलता हूँ एक यूगम और होना चाहिए चलिए फाइंड आउट करने ही कोशिश कीजिए उसको कि और बच्चे को पता हो तो वह भी आंसर कर सकता है तो यह ठीक है कोई बात बच्चे बैठ जाएंगे आप बहुत अच्छे यह एसी पटलोट से हमें दो क्वेस्चन का आंसर मिला है ठीक है फिस्ट एंड थर्ड लेकिन थर्ड का आंसर मैं बाकी बच्चे बच्चा हूंगा क्या बता सकते हैं कि यह जो पियर बताया है यह सही है यह नहीं है पहला सवाल तो यह दूसरा सवाल इसके अलावा दूसरा पेर कौन सा हो दूसरा युग्म कौन सा हो कि ऐसी पटलोट बेटा आपसे बात की जाएगी विदिन अ मिनेट अच्छे से आप इसका आंसर एक बार मैं थोड़ा आपको फिर से 30 सेकेंड टाइम दे रहा हूं कि इसका थर्ड का आंसर आप कम्प्लीट बताएंगे दूसरा पेयर क्या होगा और खुल नमबर फॉर का आंसर भी आपको बताना है ठीक है क्वेश्चन नमबर फॉर का भी सॉल्व कर लिजिए अपनी नोट बुक में फिर एक साथ ही आप आंसर बता देंगे ठीक है बच्छे चलिए अब आपने सॉल्व कर लिया होगा बच्छो यह ऐसी पटलो जिसका आंसर आ गया हो अब बता दीजिए आप आंसर अब तक सब ने सॉल्व कर लिया होगा इसको सबने आंसर निकाल लिया होगा है ना मॉर्निंग सर गॉड मॉर्निंग बच्छे कर क्वेस्चन नंबर पूर का आंसर पता है सावास सर नाइंटीन कौन से वाली संख्या बताने पहले तो यह बताएंगे अभाज्य संख्या या भाज्य अभाज्य अभाज्य ची करने लिक देता हूं प्राइम नंबर अब बताएंगे कौनसी कौनसी अभाज्य संख्या है सर एलेवन एलेवन सर थर्टिन सर सेवंटिन सर नाइंटीन अच्छा और कोई नहीं होगा इसके अलावा बिच्चे सर थ्री सर थी सर फाइवन सर फाइव बस यह होगी अच्छा वन बोला आपने यह तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार का गया चलिए आप कंपोजिट नंबर बताएंगे बच्चे आप सर टू सर टू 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 सर टू सर प्लाव सर दू सर 6 8 सर 9 सर 10 Sir 12 Sir 14 15 18 15 18 or 18 15 15 very good और कोई तरने छुटा देख लीजिए अग सारे होगे Sir ठीक है बहुत अच्छे वेटा अब मेरे को यूखम और बता दीजिए थर्ड का आंसर अगर आपको पता हो के लावा कौन से यूखम हो से 38 नहीं बचे 38 प्राइम नंबर कैसे हो सकता है 38 तो दो से भाग होता है ना हमें ऐसे नंबर सी है जिनके से दोई फैक्टर हों Sir 39 39 and 93 नहीं बचे यह भी नहीं होगा क्योंकि 39 किस से भाग होता है 3 से भाग होता है सोचो सोचो सावास सोरी सर नहीं बेटा सोरी बोलने की जरुवत नहीं है आपको बहुत अच्छी कोशिश किये वेरी गुड बच्चे के बीटा क्या नाम बेटा आपका जग्दीश चंड जग्दीश बहुत बढ़िया जग्दीश देखे जग्दीश का कॉन्फिटेंस देखे आप सब बच्चे और ऐसा ही कॉन्फिटेंस रखना है आपको शावास सब तालिया बजाएंगी जदीश के लिए वेरी गुड सब बच्चे क्लैपिंग करेंगे बहुत बढ़िया जग्दीश बैट जो बेटा आप चले कोई बात नहीं यहां ध्यान देंगे तो सबसे पहले काम करते हैं हम क्वेश्यन नमबर फोर को ही करते हैं solve ठीक है क्वेश्यन नमबर फोर को देखते है उसके बाद बाकी question तो यहां पे सबसे पहला सवाल यह है कि total 1 से 20 तर ठीक है 20 से कम कितने नंबर से हैं, टोटल अगर संख्याएं हम देखें, तो 20 से कम कितनी हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, खै, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, बंदरा, सोला, सतरा, अठारा और उननिस, ठीक है, तो 19 संख्याएं हैं, तो 20 से छोटी हैं, अब इन में से कुछ अभाज्य संख्याएं हैं, और कुछ भाज्य संख्याएं हैं, तो बच्चों देखिए, सबसे पहली बात मैं आपको बताऊंगा, कि आप अगर छोटे से शुरू करेंगे, मतलब एक सिरे से शुरू कर दीजिए न, तो आपका नहीं तो कोई नंबर छु कॉमपोजिट, मुझे ये बताईए, प्राइम या कॉमपोजिट, एक इन दोनों में से कौन सा है, तो कुछ बच्चे बोल रहे हैं, प्राइम है, है ना, कुछ बच्चे बोलेंगे कॉमपोजिट है, लेकिन मेरे हिसाब से ना ही ये प्राइम है, ना ही कॉमपोजिट है ब क्यों है इसको ध्यान से समझेंगे तो बहुत काम आएगा बच्चों यह आपके क्योंकि यह बहुत confusion करता है एक ना ही प्राइम है ना ही composite है इसका कारण मैं बता देता हूं क्यों क्योंकि अभी हमने सीखा था देखिए वापस जाना पड़ेगा हमें यहाँ पे अभी हमने सीखा था जो अभाजय संख्याएं होती है उनके एक्जेक्टली दो गुरंदखंड होते हैं ना तो दो से कम ना ही दो से जादा अब मुझे बताईए एक के कितने गुरंदखंड है वही एक का तो एक ही है ना गुरंदखंड एक ही है वो खुद है इसके लावा औ और कोई गुननखंड नहीं है गुननखंड क्या होता है यह भी हम सीख चुछें दुबारा बता देता हूं ऐसी संख्या जिस से यह नंबर पूरा-पूरा भाग हो जाता है उसको बोलते हैं गुननखंड तो एक का एक ही गुननखंड है लेकिन यहां पर प्राइम नंबर के लिए हमें कम से कम दो चाहिए है ना एक्जेक्टली दो चाहिए मतलब तो यह प्राइम नंबर तो नहीं हो सकता क्योंकि दो से ज्यादा चीए उसके लिए यहां तो यह दो भी नहीं है इसके तो दो से ज्यादा कहां से हो जाएंगे इसलिए नहीं यह प्राइम नंबर है बच्चो ये चीज समझना है अब दूसरी बात दूसरी बात ये कि एक का क्लियर हो गए सबको अब आता है दो ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है तो वैसे तो इवन नंबर है है ना इवन नंबर या फेर वो समझनें बोलते हैं तो जितनी भी समसंख्याएं होंगी वो सब क्या होंगी कॉंपोजित नंबर सुंगे दो को छोड़के दो कॉंपोजित नंबर नहीं होगा इसका करण समझे बचो तो composite number यहाँ पे नहीं होगा और एक prime नहीं होगा यह चीज़ समझना है आपको क्यों समझनी है क्योंकि दो के कितने गुणन खंड है यह चेक करना है आपको जोके factors लिखे इसके जो factors हैं यानि गुणन खंड जो है दो के वह एक दो एक से पूरा-पूरा भाग होता है तो इसके सिर्फ दो ही फैक्न है तो दो किसके factors होते हैं ? दो किसी दो भी किस category में आएगा ? प्राइम numbers की तेodie में आएगा किसल में ? प्राइम नंबर तो सबसे ज़्यादा जो गलतिया होती है वो इन दोनों नंबर्स को लेके होती है वन एंड टू को लेके के लिए ये क्लियर कर लीजिए बच्चो ताकि आज के बाद इसमें आपको देखत आए तो एक क्या हो गया एक तो स्पेशल नंबर है ना ही वो प्राइम होता और नहीं कॉम्पोजिट होता जब की दो क्या है तो अभाज्य संख्या है प्राइम नंबर है लगता ऐसा है कि यह भाज्या है लेकिन इसके सिर्फ दो ही फैक्टर होने के कारण इसको प्राइम नंबर यानि अभाज्य संख्या के टेगरी में रख दिया गया है अब देख तो कौन्छे कौन्छे होगे दो, फिर दो के बाद बच्चो, तीन आएगा, ये भी प्राइम नंबर है, तीन के बाद चार कॉम्पोजिट हो गया, ना, चार क्या हो गया, प्राइम नंबर है, त्थे कॉम्पोजिट हो गया, साथ प्राइम नंबर है, आठ नो, दोनों कॉम् है लेकिन 11 प्राइम नंबर है फिर इसाइी हो गए आपके प्राइम नंबर कंपोर ऐसे तोल किन भी लेकिन नेकिन 11 प्राइम नंबर सबलत धार कंपोर्जिट 13 नंबर है थे बारा प्राइम नंबर लेस देन 20 अब आपको composite नंबर लिखने हैं कोई दिक्कत नहीं लिख लिजिए तो देखे बच्चों ये बिलकुल आपने सही लिखा है सही आंसर थे आपके बस फरक क्या हो गया ये दो चीजों में थुड़ी गढ़वर है तो इसको आप ध्यान देंगे और इसको improve करेंगे ठीक है बचे देखें गलती होती है अच्छी बात है गलती होना अच्छी बात है लेकिन एक ही बार होनी चीए वो गलती अपनी गलती से ही आप सीखेंगे ना तो गलती एक बार होनी चीज़ वो बार बार नहीं होनी चीज़ एक बार होती है गलती अच्छी बात है लेकिन उस गलती को सुधार नहें अगली बार आपको करेक्ट करना है उस चीज़ अब देखें कॉम्पोजिट नंबर कौन से होते है तो पॉजिट नंबर भई चार हो गया यह पॉजिट है फिर खै आठ नो दस बारा चोदा पंदरा सोला अठारा यह सब क्या है तो यह आपका सॉलिशन नंबर पोर हो गया सॉलिशन नंबर फाइफ की बात करें तो भई पांच तो बहुत है सिंपल है सॉलिशन पांच में क्या है भई वाट इस दे ग्रेटेस्ट प्राइम नंबर बेट्विन वन तू टैन यहां पर आप देख लीजिए एक से दस के बीच में सबसे पढ़ा प्राइम नंबर साथ आ गया तो बिलकुल सही आंसर दिया था आपने प्राइम नंबर ये क्या है साथ होगा वोज दिक्कत नहीं इसमें अब हमारे पास आता है ये वाला सिन्ह क्या आता है ये वाला सिन्ह ठीक है तो इसमें देखे क्या और लुआ हो सकता है हमें देखे क्या क्या हो सकता है हमारे पास प्राइम नंबर्स कौन से कौन से होंगे सबसे पहले तो इसके लिए question number 4 को answer करने के लिए 3 को solution 3 हम करेंगे तो question number 3 को answer करने के लिए हमें कौन से कौन से prime numbers है यह पता होना चीए इसलिए बोला गया है तो up to 100 हमें चेक करना एक तो यह बता दिया है 17 and 71 जैसे 13 और 31 वैसे ही 17 और कितना है 71 है यह किस किस से मिलके बना है एक और 7 से तो ही विजिट्स यहां पर यूज की गई है 1 and 7 उसके बाद कौन सा होना चाहिए उसके बाद बच्चों एक और आ जाएगा हमारे पास देखे अगर मैं लिखना हूँ 37 and 73 क्या यह दोनों प्राइम नंबर है 73 और 39 देखे आप चेक करिए यह किस से बना है 3 और 7 से चलिए एक और मैं बताता हूँ 79 and 97 जैसे यह किस से बने हैं 7 और 9 से यह भी अभाजे संख्याएं हैं तो चलिए बच्चों इनको बताएए कि यह जो थर्ड वाला पार्ट मैंने किया है क्वेश्चन थी किया है इसमें आप कुछ और सजेस्ट करना चाहेंगे या भाई कोई बोलना चाहेगा कि नहीं इन में से कोई यह प्राइम नहीं है आपको कुछ भी लगता है आप मुझे हैंड्रिस करके बताएं ठीक है और अगर ठीक लगता है तो फटाफट कर लेंगे हैं कि नहीं चलिए और फटाफट चेक कीजिए आपने एक से सो तक प्राइम नंबर तो लिखे है ना उसमें से चेक कीजिए इसको तो ठीक है बचो इसमें किसी को डाउट नहीं है अगर डाउट हो पूछ सकते हो इन तीनों क्वेशन्स में ठीक है तो यह बिल्कुल सही है अब देखिए सबने कर लिया ना नोट कोई रह तो नहीं कहया जिसने नोट नहीं किया है सबने कर लिया है यह अब देखिए फिर से मैं आपको इस पेज पे लेके आता हूं यह किये थे हमने प्रीवियस क्लास में एक से लेके हंड्रेड तक जो भी आपके प्राइम नंबर को सरकल कर लिया northwest लाल रंग से जो दो मैने लगाया है तो क्या हो गया दो सरकर में लगाया है यह क्या हो गया यह सब प्राइम नंबर हैं अब हजय झाल झाल ठीक है बचो तो ये अच्छे से टेबल आप note down कर लीजिएगा और आज जो हमने class में किये हैं questions उनको अच्छे से आप revise करना देखिए दो concept जो जरूरी है प्राइम नंबर्स क्या होता है और composite नंबर यानि अभाज्य संख्याएं और भाज्य संख्याएं क्या होती हैं कैसे हम इनको find out करते हैं यह सब अच्छे से आपको घर पर revise करके आना है ताकि आगे वाले questions आप easy कर सको इसी के साथ students आज का session हम यहाँ पर end करेंगे thank you and have a nice day